सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel साधना गोल्ड को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें।
नमस्कार दर्शकों, आप सभी का स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम में और मैं हूं आपके साथ आरजू दुबे। आप सभी को संकष्टी चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए आज जानेंगे संकष्टी चतुर्थी के बारे में कि आखिर क्यों मनाई जाती है संकष्टी चतुर्थी। विकट संकष्टी चतुर्थी की तिथि के बारे में जानेंगे, जानेंगे पूजा का मुहूर्त और सूर्य उदय के समय के बारे में। दरअसल हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख माह के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी 19 अप्रैल शाम चार बजकर अड़तीस मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन 20 अप्रैल दोपहर एक बजे पैंतालीस मिनट पर होगा। संकष्टी चतुर्थी में चंद्रमा का विशेष महत्व बताया गया है, इसलिए चंद्रमा का उदय 19 अप्रैल को ही होगा। इस आधार पर विकट संकष्टी चतुर्थी का व्रत 19 अप्रैल के दिन रखा जाएगा। इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह ग्यारह बज के पचास मिनट पर है और दोपहर बारह बज के पैंतालीस मिनट तक रहेगा। इस दौरान कोई भी शुभ और मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं। शास्त्रों के अनुसार इस दिन चंद्रमा का दर्शन करना जरूरी बताया गया है। धार्मिक ग्रंथों में जिक्र है कि गणेश जी ने चंद्रदेव को वरदान दिया था कि संकष्टी चतुर्थी का व्रत चंद्रमा के दर्शन के बिना अधूरा है। कृष्ण पक्ष में चंद्रमा का उदय देर से होता है, इसीलिए इसी दिन देर तक चंद्रमा की प्रतीक्षा करनी पड़ती है। बता दें कि इस बार चंद्रमा उदय रात नौ बजकर पचास मिनट पर होगा। देश में अलग-अलग हिस्सों में चंद्रमा के समय में थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है। हर माह के दोनों पक्षों की चतुर्थी भगवान श्री गणेश को अर्पित है। कृष्ण पक्ष में आने वाली चतुर्थी को संकटी और शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विनायक चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। चैत्र माह के बाद वैशाख के महीने की शुरुआत होती है और इस माह में पड़ने वाली संकष्टी चतुर्थी को विकट संतुष्टि चतुर्थी के नाम से भी जाना जाता है। विकट संकष्टी चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की पूजा की जाती है और उन्हें मोदक, सुपारी, पानी आदि चीजें अर्पित की जाती है। इस दिन विधि विधान के साथ भगवान गणेश की पूजा की जाती है और व्रत रखा जाता है। इस दिन व्रत कथा श्रवण करना अवश्य होता है और इस दिन व्रत रखने के बाद चंद्रमा के दर्शन करने चाहिए और व्रत का प्रण करना चाहिए और इसके बाद ही व्रत पूरा माना जाता है। दर्शकों, फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द मिलेंगे आपसे। धन्यवाद।